क्वालियर में एक युवक ने अपने पडोसी पर आरोप लगाया कि उसके पूरे परिवार को कोरोना पॉच्टी बता कर उसके साथ गाली गलोच की जा रही है और उसको मांसिक रूप से प्रतारित किया जा रहा है युवक ने पडोसी से तंग आकर आत्म हत्या करने की चेता ने गया था इसके लिए उसने कलेक्टर से विदिवत ईपास हासिल किया था देश शांदे 26 अपरेल को ही गौालियर आ गया और नियम के अनुसार अपने आपको दूसरे मकार में होम कोरिंटीन कर लिया लेगन पडोसी मुकेश सोनी उसके पूरे परिवार को कोरोना पॉसि किसी भी प्रकार की कोई टिपड़ी ना करने का भरूसा दिलाया है मेरा बड़ा भाई छे साथ दिन पहले मेरी चोटी सिस्टर को इमर्जनसी होने के कारण साकर चोड़ने गए थे ईपास लेकर उसी दिन वापस आ गए थे नेक्स डे मेडिकल टीम आकर उनको चेक अप किय और उनको हमारे दूसरे घर में जो खाली पड़ा था वहां उन्हें क्वारेंटीन कि तब से लगातार मेरे पास खबरें आ रही थी मेरे मित्रों से मिलने जुलने वालों से फोन पर खबर आ रही थी कि आपका घर सील कर दिया है हमने सुना है आपका घर आपको आप कोरोना प अच्छों के लिए तो श्री मुगे स्वानी जी जो हमारे पड़ोसी हैं ती मुझसे सड़क पे चिलाने लगा जोर-जोर से के आप हट जाओ यह कोरोना पॉजिटिव है यह कोरोना पॉजिटिव इससे दूर हट जाओ मुझे बड़ी समस्या हो रही है और बड़ी मानजश्ष प्रतार्ना ओरिए इसके लिए अवेदंद गिया था मुरार थाने में कपिल सोनी दोड़ा एक आवेदं परसूद किया था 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 मुरार के लिए तो एडिस्टनल सपी सुमन गूर जर मैडम मैं ने मुझे इसकी स सब्सक्राइब करें उसको कहा गया था कि तुम्हारा भाई वह पॉजिटिव है ऐसी सूचना मिली और तुम खुले घूम रहे हो तो ऐसा हम उनको समझाया कि किसी व्यक्ति की अभी पॉजिटिव होने की सूचना नहीं है ना ही उसकी एसी कोई रिपोर्ट आई है हाँ उसको कॉरेंटाइन किया गया है तो वो नहीं है उसका भाई कॉरेंटाइन है वो अपने घर में है सुरक्षित है इस तरीके से हमने यहां पॉलोनी में और भी लोगों को समझाया है कि जिससे जो व्यक्ति है उनको मांसी गुरू से पतावित नहीं किया जाए संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने ता चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता थेलों से मेलों ता पकडंडियों से सड़कों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राजडीती से उटमीती ता तखल न्यूद, आप क्या थे? आप देख रहे हैं तखल न्यूद